नमस्कार, मैं हूँ सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. मौसम अपडेट, Haryana सहित देश के इन राज्यों में सुस्त पड़ा मानसून, जानिए अब कब होगी बारिश। पिछले एक महीने से उत्तर भारत के पर्वतीय क्षेत्रों और मैदानी राज्यों राजस्थान, पंजाब, Haryana, एनसीआर, दिल्ली और उत्तर प्रदेश में लगातार मानसून गतिविधियाँ दर्ज की गई है। कहीं हल्की तो कहीं मूसलाधार बारिश देखने को मिली है। Haryana व एनसीआर दिल्ली में सामान्य से अधिक बारिश दर्ज हुई है। Haryana के केवल तीन जिलों अम्बाला, यमुनानगर और फरीदाबाद में सामान्य से कम, जबकि उन्नीस जिलों में सामान्य से अधिक बारिश दर्ज की गई है। आने वाले दो से तीन दिनों तक Haryana व एनसीआर दिल्ली में आंशिक बादलवाही और सीमित स्थानों पर केवल बिखराव वाली बारिश हो सकती है। मैदानी राज्यों पंजाब, Haryana, एनसीआर व दिल्ली और उत्तर प्रदेश में वर्तमान समय में मानसून हल्का सुस्त बने रहने की संभावना है। पाँच अगस्त से मानसून फिर सक्रिय हो सकता है। वर्तमान में मौसम साफ, गर्म और उमस भरा बना हुआ है, परंतु जल्द ही दो से तीन दिनों बाद एक बार फिर दोबारा से दक्षिण पूर्वी नमी वाली हवाओं का रुख मैदानी राज्यों पर हो जाएगा, जिस कारण संपूर्ण मैदानी राज्यों में फिर से बारिश हो सकती है। पाँच से दस अगस्त के दौरान उत्तरी मैदानी राज्यों पंजाब, राजस्थान, Haryana, एनसीआर, दिल्ली में अधिकतर स्थानों पर मानसून को बढ़ावा मिलेगा। अब सरकारी राशन की दुकानों पर बिकेगा तिरंगा झंडा, जानिए कितना करना होगा भुगतान। खाद्य एवं आपूर्ति विभाग अब राशन के साथ डिपुओं पर तिरंगा बेचने का काम भी करेगा। इसके लिए सभी तैयारियाँ पूरी कर ली गई हैं। जल्द ही डिपुओं पर तिरंगे पहुँचने शुरू हो जाएँगे। आजादी के पचहत्तर वर्ष पूरे होने पर इस बार तेरह से पंद्रह अगस्त के बीच हर घर पर तिरंगा लहराए जाने की मुहिम शुरू की गई है। सभी सरकारी व गैर सरकारी ऑफिसों पर भी इस बार तिरंगा लहराने के लिए प्रोत्साहित किया जा रहा है। इसके अलावा धार्मिक सामाजिक संस्थाओं के सहयोग से भी झंडे लोगों को बांटे जाएंगे। राशन डिपो से लोगों को झंडा खरीदने की एवज में बीस रुपए का भुगतान करना होगा। झंडे के साथ डंडा खरीदने पर चार रुपए का अतिरिक्त भुगतान करना होगा। इसके साथ एक रुपए कमीशन डिपो होल्डर का भी रहेगा, यानी लोगों को झंडा पच्चीस रुपए में पड़ेगा। जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट से जुड़ेगा Haryana, बनाया जाएगा छह लेन का एक्सप्रेसवे, यूपी को भी पहुंचेगा फायदा। अब Haryana एशिया के सबसे बड़े जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट से भी जुड़ जाएगा। एयरपोर्ट को दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे से जोड़ने की तैयारी है। इसके लिए Haryana के बल्लभगढ़ से जेवर एयरपोर्ट तक इकतीस किलोमीटर लंबा ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे बनाया जा रहा है। यह एक्सप्रेसवे Haryana के फरीदाबाद और यूपी के गौतम बुद्ध नगर से होकर जाएगा। इस हाईवे को बनाने के लिए Haryana सरकार और उत्तर प्रदेश सरकार दोनों सरकारें राजी हो गई हैं। दोनों सरकारों ने अपने अपने हिस्से की जमीन का अधिग्रहण कर लिया है। इसका निर्माण National Highway Authority of India यानी एनएचएआई करेगा। इसके लिए एनएचएआई ने एपको इंफ्राटेक कंपनी को जिम्मेदारी भी सौंप दी है, जो दो साल में इस हाईवे को पूरा करेगी। इस इकतीस किलोमीटर लंबे एक्सप्रेसवे का चौबीस किलोमीटर हिस्सा Haryana में, बाकी सात किलोमीटर का हिस्सा उत्तर प्रदेश की सीमा में पड़ता है। इसकी चौड़ाई छह लेन की होगी, जिसे भविष्य में आठ लेन का किया जा सकेगा।
Haryana पंचायत चुनाव को लेकर जेजेपी ने बनाई तीन कमेटियां, प्रभारी करेंगे प्रदेश भर का दौरा। प्रदेश में होने वाले आगामी पंचायत को लेकर जननायक जनता पार्टी ने तीन कमेटियों का गठन कर दिया है। इन कमेटियों के प्रभारी प्रदेश भर का दौरा करेंगे और 15 अगस्त तक चुनाव से संबंधित रिपोर्ट पार्टी को सौंपेंगे। यह जानकारी उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने सिरसा में पंचायत चुनाव को लेकर जेजेपी की प्रदेश स्तरीय बैठक के बाद पत्रकारों को दी। बैठक में जेजेपी ने पंचायत चुनाव को लेकर विस्तारपूर्वक चर्चा करते हुए रणनीति बनाई गई है। उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने पार्टी के सभी प्रकोष्ठों को हल्का स्तर पर मजबूत करने का आह्वान करते हुए कहा कि पंचायती राज चुनाव में 50 प्रतिशत महिलाओं पर आधारित कर चुनावी रणनीति बनाई जाएगी। कुलदीप बिश्नोई आज देंगे इस्तीफा, कल यानी चार को ज्वाइन करेंगे भाजपा, बोले आदमपुर का वनवास होगा खत्म। कांग्रेसी विधायक और वरिष्ठ नेता कुलदीप बिश्नोई जल्द ही कांग्रेस को बाय बाय करने के साथ ही अपनी विधानसभा की सदस्यता से भी इस्तीफा देने की तैयारी में है। उन्होंने मंगलवार को ट्वीट किया जिसमें उन्होंने शेर व शायरी के जरिए कांग्रेस पर तंज कसा है। फिलहाल आदमपुर से विधायक कुलदीप बिश्नोई ने भाजपा में जाने को लेकर ट्वीट किया है। बताया जा रहा है कि कुलदीप बिश्नोई के साथ उनकी पत्नी भी पार्टी में शामिल होंगी। मुहूर्त निकलवाने के बाद में चार अगस्त की सुबह का वक्त रखा गया है। सुबह दस बजकर दस मिनट पर भाजपा में शामिल होने के संकेत मिल रहे हैं। विधायक कुलदीप बिश्नोई ने कहा है कि अब समय आ गया है कि आदमपुर हल्का का वनवास खत्म किया जाए। उन्होंने कहा कि आदमपुर हल्का ने करीब सत्ताईस साल का वनवास काटा है, अब हल्का का वनवास खत्म हो गया है। उन्होंने कहा कि आदमपुर हल्के की जनता की मांग पर 3 अगस्त को चंडीगढ़ जाकर विधायक पद से इस्तीफा दे देंगे और 4 अगस्त को आप सभी के साथ भाजपा में शामिल हो जाएंगे। बुढ़ापा पेंशन अपडेट, ऑटोमोड सिस्टम से वृद्धावस्था सम्मान भत्ता बनाने में जिला महेंद्रगढ़ पहले स्थान पर। परिवार पहचान पत्र के माध्यम से अब वृद्धावस्था सम्मान पेंशन ऑटो मोड में बनने लगी है। अब किसी भी बुजुर्ग को वृद्धावस्था सम्मान भत्ता पाने के लिए आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है। जुलाई तक जिले महेंद्रगढ़ में 430 बुजुर्गों की पेंशन ऑटो मोड सिस्टम के माध्यम से बन चुकी है। अब वृद्धावस्था सम्मान भत्ता के लिए लोगों को विभाग के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे, बल्कि विभाग लोगों को उनके घर द्वार पर जाकर सम्मान भत्ता के कागजात पूरे करवाएगा। ऑटो मोड सिस्टम से वृद्धावस्था सम्मान भत्ता बनाने में जिला महेंद्रगढ़ प्रदेश भर में पहले स्थान पर बना हुआ है। जिले महेंद्रगढ़ में 430 बुजुर्गों को भत्ता इसी सिस्टम के माध्यम से बन चुकी है। आगे भी यही प्रक्रिया जारी रहेगी। परिवार पहचान पत्र के तहत जिनकी उम्र साठ साल हो गई है और जिनकी पति पत्नी की सालाना इनकम दो लाख रुपए से कम है, उनका डेटा क्रेडिट की तरफ से ऑटोमेटिक तरीके से सोशल जस्टिस डिपार्टमेंट को भेज दिया जाएगा और पेंशन बना दी जाएगी। Haryana विधानसभा का मानसून सत्र आठ से तीन दिन चलेगा, छाए रहेंगे अवैध खनन और डीएसपी की हत्या जैसे मामले। Haryana विधानसभा का मानसून सत्र 8 अगस्त से प्रारंभ होने जा रहा है। सत्र इस बार छोटा लेकिन हंगामेदार रहने के आसार ज्यादा बन गए हैं। बिजनेस एडवाइजरी कमेटी की बैठक मंगलवार को हुई। इसमें सत्र को 8 से 10 अगस्त तक चलाने का फैसला लिया गया। विपक्ष की ओर से सत्र को लेकर अभी से हमलावर रहने के संकेत साफ कर दिए गए हैं, जिसमें कानून व्यवस्था, विधायकों को धमकी दिए जाने, अवैध खनन माफियाओं को आतंक व डीएसपी की मौत जैसे मामले सदन में छाए रहेंगे।
कृषि विभाग ने दी किसानों को सलाह, ग्रॉस हॉपर को टिड्डी समझकर भ्रमित न हो किसान। महेंद्रगढ़ जिला के खंड नांगल चौधरी व नारनौल के कुछ गाँव में बाजरा की फसल पर ग्रॉस हॉपर कीट का आक्रमण देखने को मिल रहा है। यह एक पत्ती खाने वाला कीट है जो ज्वार बाजरा की फसल की नरम पत्तियों को खाकर फसल को नुकसान पहुंचाता है। किसान इसे टिड्डी दल न समझे। बताया गया कि पहाड़ियों के साथ लगते कुछ गाँव में इसका आक्रमण देखने को मिल रहा है। लगभग एक हजार एकड़ क्षेत्र में इस कीट का आक्रमण देखने को मिल रहा है। कुछ किसान इसे टिड्डी दल समझकर परेशान हो रहे हैं। यह टिड्डी दल न होकर उसी प्रजाति का एक दूसरा अन्य कीट है। टिड्डी दल एक दिन में कई मीलों का सफर तय कर लेते हैं, परंतु यह ज्यादा सफर तय नहीं कर पाता। जिस खेत में है लगभग उसी खेत में बना रहता है। इसको बड़ी आसानी से नियंत्रित किया जा सकता है। डीएसपी की मौत ने खोली Haryana सरकार की नींद, अवैध खनन को लेकर बनेंगे कड़े कानून। Haryana और एनसीआर क्षेत्र में सरकार की लाख कोशिशों के बावजूद भी अवैध खनन धड़ल्ले से फल फूल रहा है। अरावली क्षेत्र में अवैध खनन को रोकना खट्टर सरकार के लिए सिरदर्द बना हुआ है। खनन माफियाओं ने सरकार को चुनौती देते हुए नूंह क्षेत्र में अवैध खनन को रोकने गए डीएसपी सुरेंद्र सिंह बिश्नोई को डंपर से कुचलकर मौत के घाट उतार दिया। ऐसे में सूबे के खनन मंत्री मूलचंद शर्मा ने कहा है कि अवैध खनन माफियाओं के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाएगा और इसको रोकने के लिए कड़े कदम उठाते हुए संबंधित विभागों की जिम्मेदारी तय की जाएगी। उन्होंने कहा कि अवैध खनन रोकने के लिए इसकी जड़ों को काटा जाएगा और ऐसा तभी संभव होगा जब सख्त कानून बनाए जाएंगे। हमारी सरकार द्वारा अवैध खनन रोकने को लेकर हर संभव प्रयास किए जाएंगे। अब ट्रेन में खाना पीना पड़ेगा भारी, फूड पर बढ़ा पाँच फीसदी जीएसटी। अगर आप भी ट्रेन में सफर करते हैं तो यह खबर आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। दरअसल appellate authority for advance rulings ने बताया कि अब से ट्रेनों या रेलवे प्लेटफॉर्म पर सर्व किए जाने वाले फूड पर पाँच परसेंट समान जीएसटी लगेगा। यह जीएसटी रेलवे लाइसेंस प्राप्त कैटरर और बगैर लाइसेंस वाले कैटर मिल दोनों पर लागू होंगी। हालांकि ट्रेनों में मिलने वाले समाचार पत्रों की सप्लाई पर गुड्स और सर्विस टैक्स यानी जीएसटी नहीं लगेगा। गौरतलब है कि पहले फूड पर दो तरह की जीएसटी दरें लगती थी, एक पाँच फीसदी और दूसरी अठारह फीसदी। इनमें से अगर रेस्टोरेंट पर फूड खाया जा रहा है या फिर पैक कराया जा रहा है तो पाँच फीसदी जीएसटी लगती थी। वहीं अगर आप ट्रेन में फूड की डिलीवरी मंगाते हैं तो आपको अठारह फीसदी का जीएसटी भरना होता था। आईफोन 14 के चाहने वालों का जल्द होगा इंतजार खत्म, अगले महीने लेगा बाजारों में एंट्री। एप्पल इस साल आईफोन 14 सीरीज को लॉन्च करने वाला है। इसको लेकर कंपनी ने तमाम तैयारियां शुरू कर दी हैं। बता दें कि हर साल की तरह इस साल भी चार मॉडल्स मार्केट में उतारे जाएंगे। अब की बार मिनी के जगह मैक्स मॉडल आएगा। पिछले साल आईफोन 13 को सितंबर महीने में लॉन्च किया गया था। अब की बार भी एप्पल इसी महीने यानी सितंबर में अपना नया आईफोन लेकर लॉन्च कर सकता है। एक रिपोर्ट में बताया गया है कि तेरह सितंबर को आईफोन फोर्टीन को लॉन्च किया जाएगा। एप्पल इस साल चार नए आईफोन फोर्टीन मॉडल लॉन्च करने के लिए पूरी तरह से तैयार है। भूपेंद्र सिंह हुड्डा का बड़ा ऐलान, सरकार बनी तो गरीब परिवारों को 300 यूनिट बिजली और 100 गज प्लाट मिलेगा फ्री। पंचकुला में आयोजित Haryana कांग्रेस प्रदेश कमेटी के एक दिवसीय चिंतन शिविर को संबोधित करते हुए पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने कहा कि राज्य में कांग्रेस की सरकार बनते ही वृद्धावस्था पेंशन को बढ़ाकर छह हजार रुपये प्रति महीने कर दिया जाएगा। साथ ही गरीब परिवारों को तीन सौ यूनिट बिजली मुफ्त और सौ गज प्लाट मुफ्त यानी फ्री में दिए जाएंगे। इसी के साथ हुड्डा ने कहा कि पदक जीतने वाले खिलाड़ियों को फिर से उच्च पदों पर नियुक्ति भी दी जाएगी।
Haryana में किसानों को मिलेगा पंद्रह हजार रुपये मुआवजा, दुष्यंत चौटाला ने दिया जल निकासी का आदेश। Haryana के डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला ने भिवानी और हिसार जिले के भारी बारिश से प्रभावित गांव का दौरा किया। इस दौरान उन्होंने किसानों के साथ आमजन को राहत देने वाले निर्देश जारी करते हुए अधिकारियों को कहा कि जल भराव वाले क्षेत्रों में जल्द से जल्द पानी की निकासी का काम शुरू किया जाए। दुष्यंत चौटाला ने कहा कि जब तक पूरी तरह से पानी की निकासी नहीं हो जाती तब तक एसडीएम ऑफिस में कंट्रोल रूम स्थापित किया जाए और सभी बेलदारों की ड्यूटी पानी निकासी संबंधी कार्यों में लगाई जाए। डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला ने कहा कि भारी बारिश से फसलों में हुए नुकसान के आकलन के लिए 5 अगस्त से गिरदावरी शुरू होगी। उन्होंने कहा कि जिन किसानों की फसलों को भारी बारिश से नुकसान पहुंचा है उन्हें पंद्रह हजार रुपये प्रति एकड़ तक का मुआवजा दिया जाएगा। Haryana में छियासठ हजार बच्चों का एक साल बचाने के लिए बोर्ड ने सभी यूनिवर्सिटी को लिखा पत्र, प्रवेश तिथि बढ़ाने की की मांग। Haryana विद्यालय शिक्षा बोर्ड की परीक्षाओं में कंपार्टमेंट आने से परेशान विद्यार्थियों के लिए बोर्ड चेयरमैन ने इनका एक साल बचाने के लिए परिणाम जल्दी घोषित करने की तैयारी कर ली है। साथ ही देश भर की यूनिवर्सिटी को पत्र लिखकर कॉलेजों की प्रवेश तिथि बढ़ाने की मांग की है। यूनिवर्सिटी ही नहीं, आईटीआई की तिथि बढ़ाने के लिए भी पत्र लिखा गया है। Haryana विद्यालय शिक्षा बोर्ड की ओर से मार्च अप्रैल महीने में ली गई दसवीं और बारहवीं की परीक्षाओं में करीब छियासठ हजार परीक्षार्थियों के कंपार्टमेंट आई थी, जिसके बाद इन विद्यार्थियों की बोर्ड ने 31 जुलाई को विशेष परीक्षा ली। यह विशेष परीक्षा इन बच्चों का एक साल बचाने के लिए जल्दी ली गई थी ताकि ये विद्यार्थी भी पास होकर कॉलेज या आईटीआई या फिर अन्य शिक्षण संस्थानों में अगली कक्षा में प्रवेश ले सकें। बोर्ड प्रशासन परीक्षा ले चुका है और जल्दी परीक्षा का परिणाम घोषित करने की तैयारी में जुटा है। बोर्ड अधिकारियों की माने तो 12 अगस्त को इस विशेष परीक्षा का परिणाम घोषित कर दिया जाएगा। ताइवान पहुंची अमेरिकी स्पीकर नैन्सी पेलोसी। यूएस के 24 फाइटर जेट्स ने दिया सिक्योरिटी कवर, चीन ने कहा मिलिट्री एक्शन जरूर लेंगे। अमेरिकी संसद के निचले सदन भारत में लोकसभा की तरह हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स की स्पीकर नैन्सी पेलोसी आखिरकार ताइवान की राजधानी ताइपेई पहुंच गई। अमेरिकी नेवी और एयरफोर्स के 24 एडवांस फाइटर जेट्स ने नैन्सी के प्लेन को एस्कॉर्ट किया। चीन के सरकारी अखबार ग्लोबल टाइम्स ने पिछले दिनों कहा था कि अगर पेलोसी का प्लेन ताइवान की तरफ गया तो उसे उड़ाया जा सकता है। बाद में ये भी कहा गया कि चीनी एयरफोर्स के एयरक्राफ्ट पेलोसी के विमान को घेर लेंगे। पेलोसी के ताइवान पहुंचने के बाद चीन ने फिर अमेरिका को धमकी दी। न्यूज एजेंसी एएफपी के मुताबिक चीन ने कहा कि हम टारगेटेड मिलिट्री एक्शन जरूर लेंगे। हालांकि यह साफ नहीं किया गया कि चीन किन टारगेट्स पर सैन्य कार्रवाई की धमकी दे रहा है। इसके पहले अमेरिका, ताइवान और चीन तीनों ने अपनी फौजों को कॉम्बैट रेडी यानी जंग के लिए तैयार रहने को कहा। तीनों देशों ने फौज के लिए हाई अलर्ट जारी कर दिया। वहीं दूसरी ओर साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट की रिपोर्ट के मुताबिक शुरुआत में कुछ झिझक दिखाने के बाद अब जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने चीन से सीधे निपटने की तैयारी कर ली है। पेलोसी के एयरक्राफ्ट को रोकने की हिम्मत चीन नहीं कर पाया। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए CWB Hindi News. नमस्कार।